पहले ये बता कि तेरी बीवी से तु बहुत जादा महबत करता है ठीक है अब तेरी बीवी ने मार दिया एक ठुस पाद गंदा सा बाद ठीक है क्या तू उस गंदे पाद को गंदा बासाई करके बोलेगा बीवी को या ये बोलेगा कि बीवी तेरी पाद में मुझे जो है व फुरकान साब मुमिन है हाँ मुमिन हूँ ओके नमाज पढ़े आज तरह भी की अलहम्दूलिल्ह कौन सी सुरा चल रही है अभी अभी हमारे अम्मा पारे कर रहे हैं अलिफ लाम में से नहीं अभी कर अम्मा पारे तीस पारे पे पहुंच गए आप तीस पारे पे आप अरे फटा फट बाग रहा आपका कारी तो फटा फट बाग रहा याँ ओके कोई सुनाओ अम्मा पारे से कोई सुरा सुनाओ माकूल माकूल आपके आपके सामने है क्या क्या बोलती है आयत बोलती है ये रेखिए आयत क्या बोलती है बोलती है चलो इनका देख लेते हैं, फते मुहम्मद जालंदरी साथ, रोजे के दिन गिंती के चंद रोज है, तो जो शक्स तुम में से बिमार हो या सफर में हो, तो दूसरे दिनों में रोजों का शुमार पूरा कर ले, और जो लोग रोजा रखने की ताकत रखे लेकिन रखे नहीं को रोजे के बदले, मौताज को खाना किला ले, क्या, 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 लेकिन ये ट्रांसलेशन इंग्लिश में हो सकता है, इसका उर्दू के बगेर, ये लिजे, इंग्लिश में कर देते हैं, ये कौन सी चैप्टर है, वर्स क्या ये, चैप्टर टू, वर्स नमबर 184 भाई, अच्या है, क्या बोलते हैं? एदर a ransom as substitute पाता चल गया भाई अब क्या बोलोगे यह नहीं है पाता चल गया जिन पर मुश्किलात है कमजोर है विचारा कोई कोई ना ना यह बास हो गया पुरा यह देखो तुम्हारा कुरान यह बात नहीं कहता है यह देखो यह क्या लिखा हुआ इसका जारा यह लाना इंग्लिष में मैं देख लेता है यह यहां से इंग्लिष केसा करते हैं मुझे नहीं वालु मैं रूख जा ख्लिक करके देखता हूं और उपर अज़ीना इन लोगों के कोई नेकी जो यह क्या है, जो ताकत रखते हो इसकी, यह देखो, क्या है, युती कुनहू, जो ताकत रखते हो इसकी, फिदियतुन, फिदिया है, तो आमू, खाना, मिस्कीन, एक मिस्कीन का, जो ताकत रखता हो और ना रखे, इसके लिए एक मिस्कीन का खाना है, जो कि आप अग्रेजी मे साहिल अंग्रेजी में ब्रैकेट्स में है तू फास्ट विद हार्डशिप इस नॉट ब्रैकेट्स में नहीं है मैंने उसको वही का है अर्भी में नहीं हो देखो पहले बात सुनो ऐसे बहुत से लोग है जो रख सकते हैं मगर उनको बाद में हेल्थ प्रॉलम्स हो जाएंग मगर इत फास्प कर रहा है तो अकल वाली बात है कि इसो आप गुरान में लफज अड़् कर रहा हूं पता चाल रही है आणर दिदा का रहा है पता चाल रही है हाँ चाल रही है पता जो बंदे रख सकते हैं आगे सो не रख旅 है ओडे हो बिमार पड़ने वाले वो नहीं लिखा है स्टार्टिंग वाली लाइन में लिखा है कि जो का था मिस्कीन है भाकि वहार इनको खाना कि उससे पहले कि जिंखो जए बीमार हो कुछ हो बाद से रिखने भानिके भीमार हो और अबार लिखना उपर देखो ना ट्रांसलेशन के अन्टरा निकाला आपड़ो एफिशेन लिख आउ जो बिमार हो उसके बार में का लिखा यह दा का आप बिमार हो तो आपने रोजा बाद में रखना है राइट हाँ ओके अब उसके बाद फुल स्टॉप है किया है हाँ फुल स्टॉप लागा है अब आगे के कह रहा है एंड अमंग दोस वर एबल और रैंसम टू फीड अ परसन उसके बाद यह लिखा है अगर आप एबल हो अगर आप ताकत रखते हो रोजा रखने की फिर भी नहीं रखना जाते बिमार नहीं हो बिमार ने तो बाद में रखने है आप ताकत रखते हो रोजा रखने की फिर भी नहीं रखे तो आपने क्या करना है एक मिस्कीन को खाना खिलाना है बस तो मिस्कीन को खाना खिलाना ह बिमार ने बाद में रोजा पूरा करना है बिमार कि यह बात नहीं होरी अब उसके बात बात हो रही है ROZA चोड़ा चाए तो क्या करें अच्छा, अच्छा मेरी बात सुनू, विमार एक होता है, भीमार जो थोडे टाइम के लिए बिमार होता है, या सब्सक्राइब लाइक मुझे यहां पर घ्र घर ठूह सकती हो, अगर तुम रोजा रखने के काबिल हो तो क्या कर रहा है अगर रोजा जोड़ो तो एक मसकीन को खाना किला हो बस हां तो कोई बंद है वो ताक्त रखता है रोजा रखने की उसको हो सकता है उस रोजा की ताक्त हो उसमें नहीं रखता हो बाद कीھो पुर्ख spor記िंशा बाद को फुरकान अरे मैं कहे रहा हूँ अगर उसको ताकत है रोजा रखने की मगर उसको हेल्थ प्रॉलम है हेल्थ प्रॉलम आबेट भी ताकत है तो हेल्थ प्रॉलम कैसे है हेल्थ प्रॉलम नहीं है तब ही तो ताकत है ना मतलब ये चीज़ तो तौं मानते हो की कोई एक बंदा और रॉजा रखना चाहTा है या रख सकता है मगर उसको उसके हालात इजाजत नहीं देते हो रखने की तॉ ताकत वर किसा हुआ हो? आकत वर क्या मतलब है? फिजिकली हो सकत है? तॉ तुम ताकत रखते हो कि दस किलो का पत्थर उठा लो इसका क्या मतलब है मतलब क्या पैस्टी है तेरी वह उठाने की अब अगर तुम नहीं उठा सकते क्योंकि तुम बिमार हो या तुम्हें कोई प्राब्लम हो जाएगी उसको उठाने से तो इसका मतलब है तुम दस किलो का पत्थर उठाने की त ताकत नहीं रखते, क्योंकि तुम्हारी कमर में चुक पर जाएगा, कमर तूट जाएगी, इसका मतलब है तुम ताकत नहीं रखते, एक चीज़ मैं बताता हूं, अगर वो उठा भी, सुनो, सुनो, अगर वो उठा रहा है, ठीक है, आब बाद में उसको रिलाइस होता है, द था जाएगा, और तुम वह इसलिगए अपने चानल के कप्ड़ कर देता हूं, तुम्हारे चैनल पर यह भी हद पार कर देते भाई लोग बेवकुफी की हद पार कर देते ताकत वर भी ए उठा भी लही सकता सारे के सारे यार असल जो पड़े लिए लोग है वो मर गए इंडिया में लगता मुझा इसलामिक पसके लुर जो फड़े तो पाता है मेडिकल कंडिशन हो सकती है किसी को इसमें कोच नहीं का रहा है तुम इतने बेवकुफ और जाहिल हो कि तुम्हारे अरली स्कॉलर सारों के सारे तुम्हें कहते हैं का थ habitat का? कोन बोलता है जादे दिखाओं? सारे के सारे? कुर्तवी, तिबरी, इबने कसी, सब के सब तुम्हें जाहिल बोल रहे हैं किन को, नाम है वहाँ स्पेसिफिकली जो तुम इसकी ट्रांसलेशन ये दे रहे हो उसके बारे में सारे के सारे अर्ली स्कॉलर तुम्हें चाहिल बोलते हैं कि अच्छा बोल रहे हैं जाके पढ़के आना फिर मिजे बताना क्या बोल रहे हैं जारे लिंग देना है अरे फुरकान सुनो वो तो ठीक हो गया तुम को तुम वहां पे तो अभी एक्स्पोज हो गए तुमारी दिमागी अपंगता तुमने बता ही मैं गो देखने का यहां पर तुम क्या एक्सपोगों गया क्या क्या तुम जले भी मारते हो यह देखेंगे यह अधिस पड़ो इंग्लिश में तुम्हारे सामने यह कां से आई यह अधिस सही बुखारी तो कुरान पर थे ना भी शहर्द वो तो हो गया ना डिसकेशन तुम वाँ बरबाद हो गया अ एक्सेप्ट फास्टिंग इस फॉर मी थीज आई शल्रिवाड विज फास्टिंग परसंट फॉर इत्वेशन वेरली थे स्मयल अंदर्म परस्टिंग परसंट इस बेटर थे ना बेटर तु अला थें दे श्मयल आफ मासका चाफिर का सब्जा इससे क्या है इसमें रोजा एक्सेप्ट फास्टिंग इट इस फॉर मी बद्भू के बारे में क्या समझा आगे जो लिखा है वेरिली इसमेल आफ दी माउट आफ फास्टिंग परसा है इस बेटर टू अला दनी स्मेल आफ मुश्ट तो क्या मतलब इसका तो जो इंसान रोजा रखता है उसको जो स्मेल आ रही होती है वो अल्ला को पसंद है तो क्या इसम में बद्भू आती है ना जो भी स्मेल आती है her Click to a पादबू आती है, रोजेदार के मुझ से क्या बदू आती है? यार, वही न है, हालिटॉसिस होता है जैसे, बदू भी नहीं कह सकते हैं उसको. बदू नहीं है वह? उसको नहीं बोलता है सैन्टफिक तरम है बदू उसको, वह झालिटॉसिस जैसा, वह लगती है, बदू तो है ये मुश्च की खुश्बू कैसे बन गई अल्ला के लिए ओ देखो इसका ये मतलब नहीं है मतलब की अल्ला देखता है कि तुम उसके लिए कितनी हार्डशिप्स फेस कर रहे हो दिन को भूखे रहे हो वैसा बोलता ना कि तुम तकलीफ में हो मेरे लो ना मैटफरिकली ले लो ना इसमें क्या मसले है क्यों आरे मेटफरिकली भी वो मैच तो होना चाहिए मेटफर तो हो रहा है ना क्यों नहीं हो रहा है कैसे मैच हो रहा है एक गंदगी को तुम खुश्बू बता रहे हो यानि तू पाद मारे नहीं तू नहीं तेरी बीवी पाद मारे और यह तो ही नहीं जैसे बोलते ना कीचड में निकला कावल का फूल भाई यह तो ऐसी होगी ना बात को ऐसी बात हाँ तो कीचड में कावल का फूल निकलता ना वो तो कवल ही रहता ना लेकिन तो उसमें क्या मसले है ख्ञभितर में गटर में अगर गू है तो उस गू को बोलेगा कि यह गू नहीं है यह तो शहफ्ध है ऐसा बोलेगा मेरा को एक चीज बता तुम्हें लोटस्ट आम खाई है कभी नहीं नहीं खाया नहीं खाया वह एग्चे उस पे रिसर्च कर रहा है ओ हो मैं कहह रहा हू हो क्या है कमाल है ना वह कहां से निकने बचल से निकन बढ़ी इनसान से टटी तो टट्टी है ना तो इंसान टट्टी बन गया उसे मैंने ये कब का इंसान टट्टी बन गया तुम्हारा कहने का मतलब वह आलागे ये आलागे मैं तुमको वही सामझा रहा हूँ वह उशी से निकला है न इनसान की टटी तो ट्टी रेइगी ना भाई दो इसका कहने का मतलब किया है? कहने का मतलब ये है, तुम लोग को कसम से तुम लोग इतने बड़े जाहिल और दिमागि अपंग है कहने का मतलब ये है कि आप की बीवी अगर पाद मारे तो उसको तुम खुझमू नहीं कहोगे, उसको तुम ओद अतर नहीं कहोगे, पाद को अगर गंदी बात सुनना भाई, तो उसको तुब बदवु ही कहेगा, चाहे तुरी बीबी जो है वो बहुत खुबचूरत है, तु उससे बहुत ज़ादा प्यार करता है, लेकिन जब प पाद मारेगी गंदा सा तो तू उसको गंदगी ही बोलेगा। उसकी महबत में आंके तू उस गंदगी उस गंदी बजबू को तू खुजबू नहीं बोलेगा अतर की। ये सम्झाना चारे तुझे। अरे सुन मेरा सवाल सुन इसका जवाब दे फिर अपना पॉइंटर पहले ये बता कि तेरी बीवी से तु बहुत जादा महबत करता है ठीक है अब तेरी बीवी ने मार दिया एक ठुस पाद गंदा सा पाद ठीक है क्या तू उस गंदे पाद को गंदा बासाई करके बोलेगा बीवी को या ये बोलेगा कि बीवी तेरी पाद में मुझे जो है वो गुलाब की खुश्बू आ रही है क्या बोलेगा हो देखो मेरी बात सुनो पहले इस सवाल का जवाब देगा तब ही आगे बढ़ने दूँगा एखो चलो ठीक है मान लिया कि मैं उसको बद बुई बो गंदी बास ही बोलेगा चलो इतना यहां दिमाग चल रहा है कि बीवी से चाहिए कितना भी मुखबत करे और कितनी भी खुबसूरत इसकी बीवी रहे वो अगर गंदे बास का पाद मारेगी तो ये बोलेगा कि ये पाद ही है उसको गुलाब की खुश्बू नहीं बोलेग सुनाओ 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 पूरी बात सुनाओ मैं कह रहा हूँ मैं अपने परस्पेक्टिव से देखो मैंने एड के की लाइंग मैंने का मैं अपने परस्पेक्टिव से बोल रहा हूँ अगर मैं बोलता ये कि हाँ जी कोई दूसरा फालाना बंद है उसको बिए यह डिपेंड करता है कि तुझे पसंद किया है मतलब कि तुझे तू अगर वो चीज पसंद कर रहा है वो उस चीज को तू लाइक कर रहा है। वो बंदा हार्डशिप से गुजर रहा है जो और मेटाफरिकली लिया गया है इस लाई में यार साइल तो इससे बात ही क्यों कर रहा है वसे मैं काफी कर से सुनने तो करके सेल भाई फुरका नहों गया तेरा like seriously speaking like कोई कोई तो अकल वला बंदा भकर यार argument देगो कितने खतनाग खतनाग रहते है okay as long as you खेल तो that's fine but like I was like कोई तो